Dear student, we have to discuss about the developing an outdoor provision under the sustainable development. हम बात कर रहे हैं बच्चे के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की और हम बात कर रहे हैं Outdoor Provision की। मैं थोड़ा सा कंपैरिजन करना चाहूँगा इनडोर को और आउटडोर को। देखें, इनडोर जो है वो आपका फिक्स है, आपका टाइम फिक्स है, आपका करिकुलम फिक्स है, आपने उसके मुताबिक चलना है। अब हम बात करते हैं आउटडोर की। आउटडोर फ्लेक्सिबल है, बच्चे की इमेजिनेशन के मुताबिक है। कि आप देखें, अगर बच्चों की इमेजिनेशन में वेरिएशन है तो हर बच्चा अपने हिसाब से उसको इमेज करेगा, अपनी इमेजिनेशन होगी और उस इमेजिनेशन के मुताबिक वो एनवायरनमेंट से लर्न करेगा। अगर हम दोनों को कंपैरिजन करें तो इसका मतलब है कि इंडोर एनवायरनमेंट जो है हमारे पास फिक्स और अनचेंजेबल। उसके बाद अगर आउटडोर की बात करते हैं तो वो आउटडोर एनवायरनमेंट जो है वो उसके बाद हमारे पास है फ्लेक्सिबल है और उसके अंदर इमेजिनेशन जो है वो ज़्यादा है। अब कंपैरेटिवली जो आउटडोर एनवायरनमेंट है वो चेंज होता रहता है। देखें ना, आप वेदर के लिहाज से देख लें, सीज़न के लिहाज से देख लें, आप बिजनेस के लिहाज से देख लें, आउटडोर एनवायरनमेंट जो है वो उसके अंदर चेंज है because of the culture, customs, religion, मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ हो रही हैं हमारे पास, वेदर चेंज आ रहा है तो उसकी वजह से उसके अंदर आउटडोर एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है। आप देखें, अगर किसी मुल्क में बर्फ़बारी हो रही है तो आपका वेदर चेंज हो गया है, बारिशें हो रही हैं तो आपका वेदर चेंज हो गया हो रहा है। इसका मतलब ये है कि आउटडोर लर्निंग को आप फिक्स नहीं कर सकते, उसको फ्लेक्सिबल करना है और उसके अंदर जो हमारे पास उसके जो प्ले स्टाइल हैं वो चेंज होने शुरू हो जाएंगे। उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा। मसलन अगर बर्फ़बारी का मौसम है तो इस मौसम के अंदर बच्चों ने अपने इन्वायरमेंट से लर्न करना है। आप अगर उनको एक छोटी सी गाइडलाइन प्रोवाइड कर दें तो आप उनको आसानी से स्नो बॉल रिसर्च समझा सकते हैं। बच्चा स्नो बॉल से खेलेगा।
खेलने के बाद उसकी इमेजिनेशन होगी, आप उसको थोड़ा सा डायरेक्शन कर दें, डायरेक्शनल कर देंगे तो उसका जहन जो है स्नो बॉल रिसर्च की तरफ लेके जाए तो उसकी लर्निंग हो जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप आउटसाइड जो इन्वायरमेंट है उसको जो फ्लेक्सिबल है उसको अगर आप डायरेक्शनल कर दें तो उससे भी आप अपनी इनडोर लर्निंग के साथ जो है उसे अलाइन कर सकते हैं।